Hello cricketers, cricket cardio की नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप अपनी डिस्ट्रिक्ट टीम में कैसे सेलेक्ट हो सकते हो और आज की वीडियो में हम तीन पॉइंट्स के बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूं आप अपनी स्टेट टीम को कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो। सेकंड पॉइंट में दोस्तों हम बात करेंगे स्टेट टीम में खेलने से आपको कौन सी कौन सी ट्रॉफीज खेलने को मिलेंगी और थर्ड, स्टेट टीम में जो भी प्लेयर रिप्रेजेंट कर रहे हैं उनकी सैलरी कितनी होती है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना क्योंकि ये तीनों पॉइंट्स आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। अब बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। अपनी स्टेट टीम को रिप्रेजेंट करने के लिए दोस्तों आपको अपने डिस्ट्रिक्ट के सिलेक्शन प्रोसेस से तो गुजरना ही होगा। अब जिस जिसने ये वाली वीडियो नहीं देखी है, आई बटन पे अभी इसका लिंक आ रहा है, फटाफट से जाके ये वाली वीडियो चेक कर लो। अभी मैं आपको इस वीडियो की छोटी सी समरी बता देता हूं। डिस्ट्रिक्ट के सिलेक्शन प्रोसेस में दोस्तों सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट के ट्रायल्स लिए जाएंगे, उसमें कुछ लगभग 50 प्लेयर सेलेक्ट होंगे। इसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट का कैंप लगेगा जिसमें आपको 3 से 4 लीग मैचेस खेलने को मिलेंगे। अब जैसे ये लीग मैचेस कंप्लीट हो जाते हैं, इसके बाद 15 से 20 प्लेयर आपके टोटल सेलेक्ट होते हैं जो आपके डिस्ट्रिक्ट को रिप्रेजेंट करते हैं। अब ये वही प्लेयर्स होते हैं जो 3 से 4 मैचेस लीग मैचेस में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं स्टेट के सिलेक्शन प्रोसेस की। एक बार दोस्तों जैसे डिस्ट्रिक्ट की सारी टीमें बन जाएंगी उसके बाद आपके इंटर डिस्ट्रिक्ट मैचेस होंगे जिसमें सारी डिस्ट्रिक्ट आपकी पार्टिसिपेट करेंगी। अब इसमें क्या होगा दोस्तों, 3 से 4 ग्रुप्स में सारे डिस्ट्रिक्ट्स को बांट दिया जाएगा और हर एक डिस्ट्रिक्ट को 5 से लेकर 6 मैचेस खेलने को मिलेंगे। अब जैसे ही ये सारे मैचेस पूरे हो जाते हैं, इसमें से आपके टोटल 50, लगभग 50 प्लेयर इसमें से सेलेक्ट होंगे। अब इसके बाद आपका लगेगा स्टेट कैंप। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि आप अपने स्टेट कैंप तक कैसे पहुंच सकते हो। देखो दोस्तों, जब आप अपने डिस्ट्रिक्ट में सेलेक्ट हो जाते हो और आप अपने इंटर डिस्ट्रिक्ट मैचेस खेल रहे होते हो, उसमें आपको अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देना है। अब जैसे बैट्समैन हो, बैट्समैन में आपको सबसे ज्यादा रन स्कोर करना है अपने डिस्ट्रिक्ट में ही नहीं, बाकी सारी जितनी भी डिस्ट्रिक्ट है उनमें से सबसे टॉप पे रहना है, तो वो सबसे पहले हाईएस्ट रन स्कोरर को ही चूज करते हैं। अब करते हैं बॉलर्स की बात। बॉलर्स जो भी सबसे ज्यादा हाईएस्ट विकेट टेकर रहेंगे वो सबसे पहले स्टेट टीम में नाम बना लेंगे। अब करते हैं विकेट कीपर्स की बात। विकेट कीपर जितनी ज्यादा कैचेस, जो भी सबसे ज्यादा स्टंपिंग्स करेगा उनका नाम सबसे पहले स्टेट टीम में आ जाएगा। तो ऐसे दोस्तों 50 प्लेयर सेलेक्ट होते हैं, तो आपको कैसे ना कैसे अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस देके 50 प्लेयरों में अपना नाम ला देना है।
अब स्टेट कैंप में जैसे ही दोस्तों आपका नाम आ जाएगा, उसके बाद आपको तीन से चार मैचेस खिलाए जाएंगे और उसके बाद आपकी स्टेट की टीम तैयार होगी जिसमें 15 से 20 प्लेयर्स टोटल होंगे। अब जैसे ही आपका स्टेट टीम में नाम आ जाता है, उसके बाद आपको कुछ ट्रॉफीज खेलने को मिलती हैं, जैसे ranji trophy, vijay hazare trophy और syed mushtaq ali trophy, और अंडर 16 के लिए होती है Vijay Merchant Trophy. तो ये कुछ ट्रॉफीज होती हैं दोस्तों जो आपको स्टेट टीम के बाद खेलने को मिलती हैं। अब हम बात करते हैं प्लेयर्स की मैच फीस की। सबसे पहले दोस्तों हम इंटर डिस्ट्रिक्ट मैचेस की बात करें तो इसमें आपको कोई भी मैच फीस नहीं मिलती है। इसमें सिर्फ आपको डेली अलाउंस मिलता है, जिसको आप आसान भाषा में आने जाने का खर्चा बोल सकते हो। ये कुछ आपको 500 से लेके 1000 रुपए के बीच में मिलती है। अब जैसे ही आप अपने स्टेट टीम को रिप्रेजेंट करते हो, जैसे ही आप अपने स्टेट को रिप्रेजेंट करके जो भी ट्रॉफी खेलते हो दोस्तों, हर एक ट्रॉफी की अलग मैच फीस होती है। अब सबसे पहले मैं आपको विजय हजारे ट्रॉफी के बारे में बता देता हूं। विजय हजारे में दोस्तों जो भी प्लेयर प्लेइंग 11 में खेल रहा होगा उसको पर मैच 35,000 रुपीज मिलते हैं और इसी के साथ साथ उन्हें 1,000 का डेली अलाउंस भी मिलता है। अब जो प्लेयर बेंच पे बैठा होगा, जो प्लेइंग 11 में नहीं होगा, उसको इसका हाफ मतलब 17,500 रुपीज मिलते हैं और इसी के साथ साथ इन्हें भी डेली अलाउंस 1000 रुपए मिलता है। अब इसके बाद हम syed mushtaq ali trophy की बात करें तो इसमें प्लेइंग 11 वाले को 17,500 रुपीज के आसपास मिलते हैं और वहीं पे डेली अलाउंस 1000 रुपए मिलता है। और जो प्लेयर बेंच पे बैठा होता है उसको 8,750 रुपीज मिलते हैं और इनको भी डेली अलाउंस 1000 रुपए मिलता है। अब ranji trophy जो इंडिया में सबसे बेस्ट डोमेस्टिक cricket टूर्नामेंट माना जाता है, हम इसके फीस स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं। देखो दोस्तों, इसके जो प्लेइंग 11 का खर्चा होता है, जो आपको फीस मिलती है, वो आपकी 1 लाख से लेके 1.5 लाख के बीच में हो सकती है और वहीं पे डेली अलाउंस इनका 1000 रुपये आपको मिलता ही है। और इसी के बाद जो प्लेयर बेंच पे बैठे होते हैं उनकी फीस कुछ 50,000 से लेके 70,000 फीस जा सकती है और वहीं पे डेली अलाउंस इन्हें भी 1000 रुपये मिलता है। अब ये जो भी सारी फीस थी दोस्तों, ये आपके टैक्स डिडक्ट होने के बाद प्लेयर्स को दी जाती है। अब जाते जाते दोस्तों मैं एक लाइन बोलना चाहता हूं कि मंजिल मुश्किल है पर नामुमकिन बिल्कुल भी नहीं है। जो भी मेरे दोस्त घर में प्रैक्टिस करना चाहते हैं, ये देखो इतनी सारी वीडियोस मैंने घर के लिए बना रखी है। अभी आई बटन पे इसका लिंक भी आ रहा होगा, इस लिंक पे क्लिक कीजिए और इन सारे वीडियोस को कोई भी देख के प्रैक्टिस आसानी से घर में कर सकता है। और हाँ दोस्तों, हमारे इंस्टाग्राम के 45,000 फॉलोअर्स कुछ कंप्लीट हो चुके हैं और यूट्यूब पे हमारे भी 45,000 के आसपास सब्सक्राइबर्स हैं। अब देखते हैं दोस्तों, हमारे सबसे पहले इंस्टाग्राम पे 50 के होंगे या फिर यूट्यूब पे 50 के सब्सक्राइबर्स होंगे।
और दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो और कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों आप कौन से क्राइटेरिया में खेलने वाले हो। आप अंडर 16 खेलोगे, अंडर 19 खेलोगे या अंडर 23, और कौन से सिटी और स्टेट से आप अपने ट्रायल्स देने वाले हो। अब आज की वीडियो को शेयर करते रहना और ऐसे cricket Cardio को प्यार देते रहना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना यार, फटाफट से 50 के पहुंचा दो। अब मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में। जय हिंद, नमस्कार।